इन्स्टॉल पर क्लिक करे और अप इन्स्टॉल होनी तक वेट करे इंस्टॉल होनी के बाद Open बटन पे क्लिक करे। OzoStar को आपके Location का Permission चाहिए क्रिप्या करके अलाव OneE While Using App बटन पे क्लिक करे। Next बटन पे क्लिक करे। दुबारा Next बटन पे क्लिक करे। आप अपने User Profile पे क्लिक करे। OzoStars मी दिया हुआ Register Mobile Number डाली। Term & Condition पे क्लिक करे और Login बटन पे क्लिक करे। OTP आने के बाद OTP डाली। QR code scan करने के लिए Scan QA button पे क्लिक करे। OzoStar को QR code scan करने के लिए Camera permission की जरूरत है। क्रिप्या करके Allow Only While Using the App button पे क्लिक करे। आपके Mobile का GPS on नहीं है क्रिप्या करके Yes button पे क्लिक करे। इस button पे क्लिक करे इससे आपका GPS on हो जाएगा। Ozo Stars पे जाने के लिए Back button पे क्लिक करे। QR code scan हो गया है। आप List Me QR code details देख सकते है। अब QR code से point लेने के लिए Proceed button पे क्लिक करे। क्रिप्या points मिलने तक Mobile पे कोई button ना दबाए। बधाई हो आपको points मिल गया है। आप अपना points यहां देख सकते है। QR code scan करने से पहले इन बातू का ध्यान रखे। QR code को scanner से बहुत दूर रखके scan ना करे। scan करते समय QR code पे ज़्यादा चमक ना आने दे। लोड़ाई में टाजादा कर्या कर देख सकते हैं तो ना आने रखके ज़ीर अगर रखके का उपके रू़वेड़ें